दो प्रकार की धाराएं शिंतन में से निकलती है पहली है कि जो टैक्सेशन स्ट्रक्चर और मॉडल हमारे देश में है उससे आम नागरिक परिशान है और इसलिए पहली प्रसिकिया कोई सुनता है तो उसकी ये होती है कि ये जो प्रस्तावना है ये बहुत आकर्शक है आकर्शक भी है इसके पक्ष में समर्थन भी है स्वामी जी ने एक इस महीने की पांच तारीक को कारिकरम किया मुझे बुलाया था उस कारिकरम से जब मैं वापिस गया तो स्वामी जी को याद होगा मैंने कहा कि डेड़ घंटा मुझे ट्विटर चैट करना था जा दुनिया बर से लोग प्रश्न पूछते हैं और डेड़ घंटे में लगबग 6300 प्रश्न मेरे पास आए उत्तर मैं केवल 61 प्रश्नों का दे पाया लेकिन अपनी जानकारी के लिए कि लोगों की सोच क्या है मैंने वो सारे प्रश्न एक एक स्क्रीन के उपर पढ़ता गया जगबग 300 लोगों की ये मजूदा टैक्सेशन विवस्ता से मुक्ति प्राप्त हो और इस प्रस्तावना पर आपका क्या सुझा हुए लगबग उन्होंने 300 लोगों ने प्रश्न इस विशे पर पूछा मैं इसलिए इसका जिक्र कर रहा हूँ कि जो टैक्सेशन का धांचा है और जो टैक्समेन की सोच है जो लोग टैक्सेशन प्लानिंग करते हैं इस देश में वो बहुत अब सरल प्रकार की सोच बन गई है और सोच है कि जो व्यक्ति टैक्स देता है जहां जहां आप उससे टैक्स ले सकते हो यू मस्ट टैक्स तो अल्मोस्ट एवरी पॉइंट आफ यूर एकोनोमिक अक्टिविटी इस तो बी टैक्स अगर हम इसका लार्जर कंप्लेक्शन देखें तो लगबग दो वर्ष पहले जब केंद्रिय बजट आया तो उसकी चर्चा मुझे आरंब करनी थी संसद में तो मैंने अपने साथ एकाद दो रिसर्चर बिठा कर मैंने उनसे लगबग गिंती करवाई तो आई सेट प्लीज स्टार्ट काउंटिंग वाट इस टैक्स आई पे whatever I earn I will have to pay tax if I go and eat food in a restaurant I'll pay tax if I go to see a film I'll pay tax if I pay fees for my child there may be a tax component when I was practicing law if somebody paid me fees there was a service tax component what is brought into this country you pay tax what is brought into this city you pay tax you pay tax for the house you live in for the electricity you consume for the water you drink for the road you drive on अगर आप कुछ manufacture करते है और manufactured product खरीते है तो उस पे tax है समान खरीते है तो उसके उपर tax है तो अगर आप 30% income tax देते हैं 10% उसके उपर सर्चाज देते हैं तक 33% और फिर आप सारे indirect taxes लगा ले तो लगबक 60% से उपर direct indirect tax की दुनिया में आप चले जाते हैं और अब वो स्थिती नहीं है कि ये देश बहुत highly taxed है आज Americans are more highly विशेश रूप से जो Americans कुछ states में रहते हैं जो Manhattan में रहता है उसके उपर जो tax का दबाव है वो 70-75 के करीब है और इसलिए taxation का इतना भोज और कई बार disincentive और incentive क्या है कि किस तरीके जा इस नेट से बदलिए और जो आप लोग tax planning करते हैं वो तो official tax planning है और जो पैसा विवस्ता में system में आने नहीं देता वो इस सारे के सारे taxation से बचने का अपने आप में और कई taxes से बचने का प्रयास करता है और शायद ये 300 या 3000 प्रश्न जो आए इसके पीछे मूल कारण ये है कि हर जीवन का जो aspect है जन जीवन की जितनी आर्थिक गतिविदी है जितनी economic activity है जहां जहां tax लगा सकते हो उंगली लगा कर वहां tax लगा दो इसलिए स्वभाविक है कि इस taxation को सरल किया जाए ये एक सोच आती है और इसलिए जिस किसी ने साथियों ने दूसरी कलपना की वो कलपना ये थी कि इस व्यवस्था से थोड़ा मुक्ति प्राप्त हो जाए तो अगर आप एक प्रश्ण पूछेंगे कि शुड़ देर भी सिंफ्लिफिकेशन शुड़ देर भी रैस्नलाइज़ेशन शुड़ दे नंबर ओफ इंसिदेंस अफ टैक्सिस कम डाउन तो स्वभावी के इस सबका उत्तर हां में होगा इसमें कोई संकोच नहीं है लेकिन क्योंकि ये मंथन है इसमें कई कठिनाई आएंगी और कई प्रश्ण आएंगे वो राजनेतिक दृष्टी से भी समस्या वाले होंगे वो आर्थिक दृष्टी से भी प्रश्ण उठेंगे जो राजनेतिक समस्या सबसे पहली आएगी कि आज टैक्सेशन इकठा करने का अधिकार जो है वो तीन स्तर पे होता केंद्र को है राज्यों को है और लोकल बॉडिस को है लोकल बॉडिस को हम राज्यों का हिस्सा भी मांग सकते हैं स्वामी जी इस देश में एक परिवर्तन हुआ है कि जिसको चाहे हम रीजिनल एस्पिरेशन कहें शेत्रों की या राज्यों की वो बहुत मजबूत हो गई है और आज जो राजनेतिक चरित्र इस देश का बना है उसमें फेडरलिजम या संगिये धांचा जैसे यूनिटी और डिमोकरसी पहले 20-30 वर्षों में थे आज प्रात्मिक्ता सेंटर स्टेज उसको मिली हुई है हर शेत्र अपने अधिकारों के बारे में बहुत गंबीर हो चुका है कि जो समविदान के तहट हमें अधिकार मिले हुए है टैक्सेशन के हम राज्यों के अधिकार केंद्र को देने को तयार नहीं है और कई राज्यों की स्थिती ऐसी है कि अपने taxation powers आज जो 7th schedule की list है center, concurrent, state एक भी entry एक list से दूसरी list में डालनी चाहे तो सारे मुख्यमंत्री कठे हो जाते है कि हम डालने नहीं देंगे तो इसलिए यह सबसे बड़ी राजनेतिक चुनोती होगी कि जब हम single point पे taxation इकठा करने आरंब करेंगे तो राजियों को यह समझाना कि आपका tax बढ़ेगा आपके साथ अन्याई नहीं होगा यह केंदर की बहुत बड़ी जिम्मेवारी बनेगी कई विशे ऐसे हैं जिसमें indirect tax क्या रखने पढ़ेंगे इन सब को इस सिस्टम के तहट आप कैसे वर्काउट करते हैं इससे एक घंबीर चिंतन और इसमें से कोई workable mechanism बने तभी वो जाकर एक चर्चा के लिए उसको present कर पाना अपने आप में संबब होगा इस वक्त अगर मैं बड़ा चित्र इसका करूँ तो excessive taxation इंस्पेक्टर राज complex taxation इससे समाज परिशान है इसलिए इस प्रस्तावना का आकरशन है इसको लागू करने में बहुत प्रश्ण है और इसलिए इस मंथन को आप आगे बढ़ा कर मुझे लगता है कि विबिन राजनेतिक दलों तक जाने की आवशक्ता है राजियों तक जाने की आवशक्ता है जो experts हैं उन तक जाने की आवशक्ता है ये जो chartered accountants है अगर आपने इतना simplification कर दिया तो इनका काम भी आदा हो जाएगा tax planning तो अपने आप में समापत हो जाएगी ये cable accounts का काम जादा किया करेंगे क्योंकि एक ही tax होगा तो इसलिए tax planning का बहुत scope उसमें नहीं रहेगा productive काम करें तो इसलिए इस विशे के उपर मुझे लगता है कि इस मंतन को आगे बढ़ा कर इसके जो प्रशन उठते हैं मैंने तो कुछ मेरे दिमाग में जो प्रशन है आप से मैं इस dialogue में करता रहा हूँ और आपने उसके बाद ये slab system का एक सुझाव दिया है मुझे लगता है कई जो विशेशक गये हैं गिरिश जी जैसे लकोटिया जी जैसे इनके मन में जो प्रशन हैं ये पहले सामने आ जाएं और इस खुली चर्चा के अंदर इनी जैसे विद्वान लोग उसका कुछ उत्तर भी ढूंड लें तो शायद एक अच्छी विवस्ता तक पहुँच पाने के लेका हम लोगों को इसका लाब मिलेगा आपने ये पहल की है और समाज में बहुत बड़े वर्ग को एक वैकलपिक सोच तक सोचना और चर्चा करने के लिए मजबूर कर दिया है इसके लिए तो हम सब आपके आभारी हैं